Are pink, सीधी बात, नो बकवास। ऑल चेरी आर पिंक, पूरा चेरी पिंक के अंदर है। इसमें किसी को समस्या हो बताओ, मैं मारकर रख दूं। मैं बार बार कहता हूं जूझो ना मेरे साथ, गलत लगे मुझे टोक दो। पूरा चेरी पिंक के अंदर है, ठीक है। Some blue are pink, some blue are pink. अब ये एक बात मुझे बताना, ऐसी तैसी में गया सिलॉग और ऐसी तैसी में गई रीजनिंग। अब मेरी बात अगर सही लगे तो मुझे फॉलो करना कि Atul sir सही कह रहे हैं कि नहीं। ये तुम्हारे पापा का दोस्त है, ये तुम्हारे पापा के दोस्त है, ये तुम्हारे पापा हैं और ये तुम हो। बता दो, तुम अपने पापा के दोस्त को जानते हो? तुम्हारा और तुम्हारे पापा के दोस्त से कोई लेना देना है? हो सकता है तुम्हारे पापा का ही कोई दोस्त हो, ये पाप लिख दिया मैंने, पापा होगा। यहां पे हो सकता है तुम्हारे पापा ही अपने किसी दोस्त से कहें, चलिए तिवारी जी आइए आज से इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल देते हैं। तुम्हारे पापा का कौन सा दोस्त तुम्हारा ससुर बनेगा, तुम कंफर्म जानते हो? तुम्हारे पापा का कौन सा दोस्त तुम्हारा ससुर बनेगा, तुम कह सकते हो? तो बोले सर ये पी का बी से रिलेशन है, सी का बी से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। जो बी है वो मेरे पापा का दोस्त है, मेरे से कोई लेना देना नहीं। तो चेरी और बी में जो भी डायरेक्ट लिखा उसे तुरंत काट दो। चीबी चीबी कहां लिखा है? देखो यहां पे चेरी और बी के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, कभी जिंदगी में आंसर नहीं होगा। मेरे कहने का मतलब, जब अंतरात्मा कहे कि गुरुजी इस बार मैं सिलेक्शन आपको लेके दिखाऊंगा, उसी दिन मैं फतेह का झंडा गाड़ दूंगा कि किसी की औकात हो तो मेरे स्टूडेंट को रोक के दिखाओ। मेरे बताने से तुम कह रहे हो बी और सी का डायरेक्ट कोई रिलेशन होगा? बी मेरे पापा का दोस्त है, मैं क्या जानूं कौन है पापा के कौन से दोस्त कहां रहते हैं। पापा का ही कोई दोस्त मेरा ससुर बनेगा, I know very well, लेकिन कौन सा ये मुझे नहीं पता। तो बी और सी का डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं। बी और सी में कुछ भी पूछोगे झमाझम गलत है। ऑल पिंक आर चेरी, क्या पूरा पीसी के अंदर है? उसने बोला ऑल पिंक आर चेरी. अब ये कह रहा है कि तुम, तुम्हारे पापा तुम्हारे बेटे हैं, ये संभव है? तुम्हारे पिताजी तुम्हारे लड़का पापा की बारात में गए थे क्या तुम? तुम्हारे पापा न्योता भी नहीं दिए थे अपनी शादी में। पापा की बारात में क्या क्या बना था खाने में, पता है? नहीं पता ना। यही चीजें उल्टा बोल रहा है कि ऑल पीआरसी, क्या पूरा पीसी में है? एक कह रहा हम गए थे, तुमको न्योता मिला था पापा की बारात में अपने? <laughs> पूरा पीसी में नहीं हो सकता पगला, पहले लॉजिक सुना करो मैं बोल क्या रहा हूं। पूरा पीसी के अंदर है, बोले नहीं सर। सम पीआरसी, पी का कुछ पार्ट सी है, बोले साफ सुथरा दिख रहा है। सम पीआरसी बोलो साफ सुथरा दिख रहा है, बोलो हाँ या ना। सम पीआरसी, पी का कुछ भाग सी है, बोले हाँ सर पी का कुछ भाग सी है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? मैं बार बार कहता हूं कि अगर नहीं समझ में आया तो हमारा खून पी लो। बात समझ में आ रहा है?